आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है what precaution must be taken while diluting a concentrated acid, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज को ध्यान से, देखिए यहाँ समझिएगा। तो देखिए डाइल्यूशन जब हम करते हैं तो उस टाइम हमें क्या, उस टाइम हमें क्या करना होता है, उस टाइम हमें ऐड करना होता है concentrated acid को वाटर में, ठीक है। ये आप याद रखिएगा। देखिए डाइल्यूशन के टाइम यहाँ लिख रहे हैं, डाइल्यूशन के टाइम हम क्या करते हैं, हम आपका ऐड करते हैं, एडिंग, एडिंग यहाँ समझिएगा कंसंट्रेटेड, यहाँ पे हम आपका लिख रहे हैं कंसंट्रेटेड, ठीक है। concentrated acid को ऐड करते हैं किसमें, वाटर में, टू वाटर, ठीक है। वाटर में ऐड करते हैं और क्या करते हैं, कंटिन्यूअसली स्टीयरिंग करते हैं, ठीक है। यहाँ लिखेंगे कंटिन्यूअस, यहाँ देखिएगा कंटिन्यूअस क्या करते हैं आपका, स्टीयरिंग करते हैं, स्टीयरिंग, ठीक है। यहाँ समझिएगा। लेकिन अब देखिए हमने क्या किया, concentrated acid को वाटर में ऐड किया गया, ठीक है। लेकिन यहाँ समझिएगा, लेकिन हम आपका वाटर को concentrated acid में ऐड नहीं करते। तो यहाँ लिखेंगे, समझिएगा, not, not by adding, not by adding water, water to concentrated acid, concentrated acid, ठीक है। डाइल्यूशन जब आप करिएगा तो concentrated acid को वाटर में ऐड करिएगा, वाटर को कभी भी concentrated acid में ऐड नहीं करिएगा। इसका रीजन यही है कि डाइल्यूशन प्रोसेस जो होता है वो आपका क्या होता है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, ठीक है। एक्सोथर्मिक में आपका क्या होता है, हीट रिलीज होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि सिंस डाइल्यूशन जो है, डाइल्यूशन आपका क्या होता है, एक्सोथर्मिक, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, ठीक है। एक्सोथर्मिक प्रोसेस में आपका क्या होता है, हीट रिलीज होता है, हीट जो होता है वो आपका क्या होता है, इसमें रिलीज होता है, ठीक है। तो ये आपका एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। तो इसमें आपका क्या होगा कि अगर आप वाटर को ऐड कर रहे हैं एसिड में तो आपका चांसेस है कि एसिड आपका क्या हो जाए, स्पिल आउट हो जाए, ठीक है, स्पिल आउट, बॉटल से स्पिल आउट हो जाए और फायर कैच कर ले, ठीक है। तो यहाँ पे इसी चीज को लिख रहे हैं कि यहाँ लिख रहे हैं देयरफॉर हीट इसमें रिलीज होता है, तो यहाँ लिखेंगे therefore, Therefore acid, acid may spill out, spill out, out if, अगर आप वाटर को ऐड कर रहे हैं, if water is added, is added to a bottle, to a bottle containing क्या हो जाएगा, concentrated acid, ठीक है, concentratedacid, ठीक है। तो ये प्रिकॉशन आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपको क्या करना है, जब भी डाइल्यूशन कर रहे हैं तो concentrated acid को वाटर में ऐड करें, वाटर को concentrated acid में ऐड ना करें, ठीक है। यहाँ पे दिख रहे हैं हम इसको, डाइल्यूशन हो गया ये आपका, ये देखिए इसमें क्या करते हैं, adding concentrated acid to water, ठीक है, और क्या करते हैं, continuous stirring, not adding water to concentrated acid, क्योंकि ये आपका एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। इसको अगर आप ऐड करिएगा तो क्या हो जाएगा, चांसेस है कि एसिड स्पिल आउट हो जाए, ठीक है, अगर आप वाटर को ऐड कर रहे हैं concentrated acid में, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।